अभ्यर्थितस्तदा तस्मै स्थानानि कलये तदौ दूतं पानं स्त्रियसूना यत्र धर्मश्चतुर्विधः। श्रीमद् भागवत महापुराण के अनुसार कलयुग में आपको ये चार चीजें सबसे ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई देंगी। सबसे पहला है दूतम, यानी कि वो सब खेल, वो सब ऐसी चीजें जहां पर लॉटरी, जुआ, सट्टा, रेस कोर्स और गेम्स वगैरह खेली जाती है। और खासकर पोस्ट कोविड अगर आप देखो तो ये सारी चीजें इतनी बढ़ गई हैं, लोग घर बैठे शॉर्टकट में पैसा कमाना चाहते हैं और कमाने से ज्यादा वो गवा रहे हैं। क्यों? क्योंकि कलयुग का सबसे बड़ा प्रभाव है ये आपको माया में उलझाएगा, फंसाएगा। आपको ऐसा लगेगा कि अब आप जीतने वाले हो, थोड़ा सा और पैसा लगा दो, आपको और जीत मिल जाएगी, मिल जाएगी, मिल जाएगी। इसी चक्र में आप फंसते जाते हो और पैसा तो कुछ नहीं आता, लाखों रुपए जेब से। जय श्री कृष्ण। दूसरा प्रभाव जो सबसे ज्यादा कलयुग में देखने को मिल रहा है वो है पानम, यानी कि शराब। व्यक्ति होश में रहने से ज्यादा बेहोश रहना पसंद करता है। आजकल तो ऐसे ऐसे नशे आ गए हैं कि मैं तो सोच करके मुझे चक्कर आने लगे हैं। अभी पीछे एक न्यूज थी कि लोग सांप से भी नशा कर रहे हैं, सांप के विष से नशा कर रहे हैं। बताओ, वो बेचारा प्राणी अपनी रक्षा के लिए विष पैदा करता है और तुम्हें उससे भी मजा करना है, उससे भी तुम्हें नशे में जाना है। ये प्रभाव है, हम ऐसी चीजों को खोज रहे हैं जहां हम होश में नहीं रहना चाहते, हम मदहोश होना चाहते हैं और उस मदहोशी से जैसे ही वापस होश में आते हैं, जीवन हमें फिर से ब्लैक एंड व्हाइट दिखने लगता है। तीसरा जो प्रभाव सबसे ज्यादा कलयुग में देखने को मिलता है, स्त्रियम। इसका अर्थ कलयुग में समझें तो कहीं ना कहीं यह है कि हर व्यक्ति केवल सौंदर्य को देखना चाहता है, हर व्यक्ति केवल पसंद करता है। हमारा पूरा जो फोकस है वो आउटर हो गया, बाहर की चीजों को ही हम देखना चाहते हैं। अंदर कोई व्यक्ति कैसा है हम उसको नहीं जानना चाहते। सबसे पहले हम जज करते हैं दिख कैसा रहा है। अगर अच्छा दिख रहा है तो व्यक्ति अच्छा है, बुरा दिख रहा है तो व्यक्ति बुरा है। तो हमारी सारा फोकस कलयुग में जो होता जा रहा है वो आउटसाइड वर्ल्ड पे होता जा रहा है, दिखावे पे होता जा रहा है। और चौथा यही है कि हम हर व्यक्ति केवल और केवल दिखावे की दुनिया में जी रहा है। एक उसकी दुनिया है, एक रियलिटी वर्ल्ड है उसकी जो वो रोज अपनी जीता है, और एक उसने ऐसी इमेज क्रिएट कर ली है सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप स्टेटस पे, फेसबुक स्टोरी पे, इंस्टाग्राम स्टोरी पे, कुछ ऐसी चीजें वो बनाता है जो वो है ही नहीं, जो वो दिखाने की कोशिश कर रहा है लोगों को कि कितना खुश है, लेकिन वास्तव में वो है ही नहीं। थोड़ा भी कुछ जीवन में अच्छा हो जाता तो उसको इतना शो ऑफ करना, इतना शो ऑफ करना कि सामने वाले को बुरा लगे, और सामने वाला भी उसी होड़ में है कि मैं भी क्या अपनी लाइफ से शो ऑफ करूं। और शो ऑफ के चक्कर में व्यक्ति जी ही नहीं रहा। इतनी हंसी आती है अगर आप आज किसी रेस्टोरेंट में चले जाओ, लोग खाने को एंजॉय करने से ज्यादा, खाना खाने से ज्यादा उसकी फोटो और वीडियो बना रहे हैं, जैसे उसी से स्वाद आने वाला है।
तो ये जो जीवन के सत्य हैं श्रीमद् भागवत महापुराण में पहले ही बता दिए गए थे कि कलयुग इन चार स्थानों पर बहुत अधिक प्रभाव देगा और अभी तो कलयुग शुरू हुआ है, आगे आगे देखो होता है क्या। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत कर रही हूं आज के राशिफल में। अब मैंने आपके राशि अनुसार आपको राशिफल दिया। बहुत से लोग कहते हैं Guru maa हमें तो अपनी राशि ही नहीं पता या हमारी तो जन्म कुंडली ही नहीं है, तो क्या करें? तो आपको नाम राशि से 2024 आपके लिए कैसा गुजरेगा वो ही आज मैं आपको बताने वाली हूँ। So let's get started. आप सभी को मैं इनवाइट कर रही हूं, आपको निमंत्रण दे रही हूं और आपने इस निमंत्रण को पकड़ करके जरूर आना है, क्योंकि ये आप ही के हित की बात है और आप ही के लिए किया जा रहा है नौ ग्रह शांति महायज्ञ। साथ में महादरबार भी 31 दिसंबर 2023 को लगेगा। सुबह 10 बजे से ये कार्यक्रम प्रारंभ होगा, रात्रि के 8 बजे तक ये कार्यक्रम रहेगा। पूर्णतः निशुल्क है। आए, सपरिवार आए और अपने परिवार के साथ अपने नाम से आहुति वहां प्रदान करें, अपने गृह देवताओं को शांत करें, नौ ग्रह देवताओं की कथा का श्रवण करें और जिसको कोई भी कष्ट है उनको नारियल भी मंत्र सिद्ध करके मैं दूंगी। तो आप सभी को मैं उसमें देखना चाहती हूँ, तो मिस मत करना, डेट नोट कर लेना, रविवार का दिन है 31 दिसंबर। ये जो राशिफल है, मैं जो भी मुझे इंट्यूशन होती है, जो भी भगवान द्वारा मुझे आभास मिलता है, उसके माध्यम से मैं आपको बता रही हूँ और मुझे पूरा विश्वास है जैसे आप बताते हैं बहुत से लोगों पे ये सटीक बैठता है। और आप क्योंकि इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे चैनल से जुड़े हैं, तो ये राशिफल आपको बहुत कुछ देगा। अगर आपका नाम च से, सी एच से या फिर सी से शुरू होता है तो 2024 में आपके साथ क्या होने वाला है, चलिए बताते हैं। सबसे पहले तो साल 2024 आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन लेकर के आएगा। आप चीजों को थोड़ा सा अचानक से, क्योंकि बहुत सारी चीजें आपके साथ होंगी तो कंफ्यूज रह सकते हैं, आपको समझ में नहीं आएगा, क्लियरिटी थोड़ी कम रहेगी और थोड़ा सा मेसी आप रहेंगे। तो एडवाइस इसमें यही है कि सबसे पहले तो अपने कमरे को क्लीन करें। 2024 के पहले दिन या फिर लास्ट दिन अपने कमरे को जरूर क्लीन करें, अपने कबर्ड को क्लीन करें, ताकि थोड़े से ऑर्गेनाइज आप रह सकें। अगर आपका टेबल है तो अपने स्टडी टेबल को क्लीन करें, वर्किंग टेबल को क्लीन करें। कहीं ना कहीं मुझे बहुत ज्यादा आप कंफ्यूज्ड, क्लमजी, मेसी दिखाई दे रहे हो, तो वो आपको पूरा ईयर नहीं तो बहुत ज्यादा इफेक्ट करेगा, चीजों को आप प्रॉपरली कर नहीं पाएंगे। तो मैनेजमेंट की आपको बहुत ज्यादा जरूरत है। इसके आगे बढ़े, अगर बात करें हम धन के विषय में, तो धन के विषय में ये जो साल है इसमें कमा के आप अपनी सेविंग्स में थोड़ी सी एक्स्ट्रा जोड़ने वाले हैं। कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इनकम आपको होगी जिसकी वजह से आपकी सेविंग्स जो है आपको आपकी बढ़ जाएंगी। कुछ लोग मुझे प्रॉपर्टी सेल करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं, अपने फोर फादर्स की, पिताजी की, दादाजी की, दादी की, नानी की, उनकी तरफ से आपको कुछ ना कुछ पैसा मिल सकता है, या उनकी कोई प्रॉपर्टी का अगर कोई इशू चल रहा है या आप बेचने का सोच रहे हैं तो साल 2024 ऐसा हो सकता है कि आप उसको बेचें या आपका शेयर आपको मिल जाए, तो वो एक चीज मुझे दिखाई दे रही है। कुछ लोग जो है वो अगर लव इन रिलेशनशिप की बात करें तो अपने आप को काफी परेशान महसूस कर सकते हैं और अपने आप को खुद ही आप बांधा हुआ महसूस कर सकते हैं, यानी कि आप सही से निर्णय नहीं ले पाएंगे, डिसीजन नहीं ले पाएंगे, जिसकी वजह से आप खुद ही हर्ट होंगे, खुद ही परेशान होंगे। तो सामने वाले की इतनी ज़्यादा फॉल्ट नहीं दिख रही है, आपके ही कि किसी डिसीजन की वजह से रिलेशनशिप में थोड़ी सी दूरी, तनाव आ सकता है। बात करें अगर आपके इन्वेस्टमेंट्स की, तो इन्वेस्टमेंट जो है साल 2024 में ज़रा सोच समझ के करिएगा। कोई आइडिया आपको आएगा जिसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे, लेकिन बहुत सोच समझ के करें, क्योंकि उस इन्वेस्टमेंट के रिटर्न्स को पाने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अगर कोई आ, कुछ लोग आपको किसी तरह का प्रपोजल दे रहे हैं, खासकर दो लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं जो आपको किसी तरीके का प्रपोजल देंगे कि हम ऐसा कर लेते हैं, आप ऐसा इन्वेस्ट कर लेते हैं, हमको लाभ होगा, लेकिन उस काम को कराने के लिए आप बहुत भागते हुए दिखाई दे रहे हैं, मतलब स्मूथली वो काम नहीं हो रहा है। तो बहुत सोच समझ के पैसे को इन्वेस्ट करें, नहीं तो बैंक में ही पड़े रहने दें, उसी में ज्यादा ग्रोथ है।
मेरा नाम सोनी कुमारी है, मैं दिल्ली से आई हूँ। Guru maa से मिलने के बाद मुझे अमेजिंग फ़ायदे हुए हैं। पहले मेरा कोई भी एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता था और Guru maa से मिलने के बाद पहली बार में ही मेरा एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ है, पहला एग्ज़ाम। यहाँ दरबार में आने आने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो जिस मनोकामना को लेके आते हैं उनका मनोकामना पूर्ण होता ही है। निःशुल्क सिद्ध दरबार है और Guru maa जितना संभव हो सके सब लोगों की बहुत सहायता करते हैं।
कुछ लोगों की लाइफ में सेलिब्रेशन होते हुए मुझे दिखाई दे रहा है, आ, किसी आ, आपके घर में कोई शादी, कोई फंक्शन, या कुछ लोगों के यहाँ मुंडन होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। बच्चों के लिए कुछ गैदरिंग वगैरह हो सकती है, ऐसा दिखाई दे रहा है। इमोशंस की अगर बात करें तो साल 2024 आपके लिए इमोशनली बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि आपको काफ़ी सारी ऐसी नेगेटिव एस्पेक्ट्स अपने बारे में दिखेंगी जिसे आप सुधार करेंगे, लेकिन जब सुधार कार्य किया जाता है तो उस समय खुशी नहीं होती है। तो रिलेशनशिप को लेकर के बात करें, आपके मन को लेकर के बात करें, तो आप थोड़ा सा परेशान महसूस कर सकते हैं। आपको ऐसा लग सकता है आपकी कमियां आपके सामने आ सकती हैं और आप उस पर बहुत सोचेंगे। लेकिन आने वाले समय के लिए वो बहुत अच्छा है। हाँ, पूरे साल हालांकि ऐसा नहीं रहने वाला है, ये चीज़ें जो है वो थोड़ी स्टार्ट में आएंगी, फिर रुक जाएंगी, फिर उसके बाद थोड़ा सा सितंबर अक्टूबर के आसपास आएगी, फिर रुक जाएगी, ऐसा करके होने वाला है। लेकिन आपकी कमी आपको दूसरों द्वारा दिखाई जाएंगी, आप खुद ही उसके ऊपर ध्यान लगाओगे कि अरे ये कमी हमारे अंदर है और इसको हमें सुलझाना चाहिए, तो वो नेगेटिव एस्पेक्ट्स आपके बाहर आते हुए, उभरते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो आपको नेगेटिविटी काफी रिलीज करने का ये समय है। साल 2024 आपको इमोशनली काफी हील करेगा। और आ, कुछ लोगों को कुछ अच्छा पार्टनर या फ्रेंड भी मिल सकता है जो इस हीलिंग प्रोसेस में आपको हेल्प करेगा। जो लेडीज हैं अगर इस नाम राशि की, तो उनके लिए बहुत अच्छा समय है। अगर आप कोई काम करना चाहते हैं, इंडिपेंडेंट होना चाहती हैं, तो बहुत अच्छा समय है। और खासकर आपके कुछ आइडियाज ऐसे 2024 में आएंगे जो आपके घर वाले बहुत अप्रिशिएट करेंगे। फॉर अ चेंज, अप्रिसिएशन तो वैसे नहीं मिलता आपको, ये फॉर अ चेंज आपको वो आइडियाज जो है वो काफ़ी सराहे जाएंगे, आपकी तारीफ होगी। और इंडिपेंडेंट अगर होना चाहती हैं तो बहुत अच्छा आपके लिए समय रहेगा। कुछ लोग बच्चा प्लान कर रहे हैं, आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, तो एक अच्छा समय है। काफ़ी लोगों को पुत्र प्राप्ति की योग भी बन रहे हैं। कुछ लोग काफ़ी ट्रैवल करते हुए 2024 में दिखाई दे रहे हैं, यानी कि आपका कदम, आपके पैर जो है, अगर आपके इस तरीके की किसी मार्केटिंग जॉब में है या फिर आपका खुद का बिजनेस है, तो जो स्पेशली जो जेंट्स है, मुझे ऐसा लग रहा है आपको पैर जो है वो आपके रहने ही नहीं वाले घर पे। कोई ना कोई ऐसी जर्नी, कोई ना कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आपकी बनती जाएगी जिसकी वजह से आप इधर से उधर, इधर से उधर आप घूमते रहेंगे। तो वो चीज़ दिखाई दे रही है, तो पहले से अपने माइंड को मेकअप करके चलेंगे। लेकिन बिजनेस वाइज बात करें तो ये अच्छा समय है। ओवरऑल बात करें तो अच्छा समय है, आपको आगे बढ़ाने वाला होगा, ग्रोथ देने वाला होगा और ग्रोथ माइंडसेट देने वाला होगा। अपने अंदर की कमियों को सुधार करके आप एक बेटर इंसान बनेंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप चिंतित मत होइए, आपकी Guru maa हमेशा आपके साथ हैं। हम निशुल्क दरबार लगाते हैं, सिद्ध दरबार होता है, दिल्ली में लगाते हैं। जो भी व्यक्ति अगर परेशान है, एक नारियल जो जटा वाला हो, जिसमें पानी हो, उसे 1.25 मीटर लाल कपड़े में बांध करके मेरे पास ले आना। मैं मंत्र सिद्ध करके आपकी समस्याओं हेतु उसको दूंगी, उसका प्रयोग करो और 11 बार दरबार में हाजिरी लगाओ। जैसे सभी लोगों के काम बन रहे हैं, ईश्वर आपकी मनोकामना भी जरूर पूरी करेंगे। शनिदेव भगवान, नवग्रह देवता आप सभी पर कृपा जरूर करेंगे, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है। आज के इस राशिफल को यही समाप्त करते हैं। अगले राशिफल में मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सबको बहुत सारे आशीर्वाद देती हूँ। 2024 की खूब सारी शुभकामनाएं देती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।